नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं coral reefs के बारे में। हाल ही में खबर आई है कि मुंबई के जो तट पे coral reefs, कि मुंबई के तट पे जो coral reefs मिलते हैं उनको मूव करने वाले हैं एक डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट के लिए। मतलब कुछ जगह से corals को मूव किया जा रहा है मुंबई में ही किसी और जगह पे, क्योंकि वहां पे एक कोस्टल रोड प्रोजेक्ट चल रहा है मुंबई में, जिसके चलते इस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए ट्रांसफर किया जा रहा है coral reefs को। तो सबसे पहले इस वीडियो हम लोग देखेंगे कि coral reef का मतलब क्या है, उसके बाद देखेंगे कि ट्रांसलोकेट यानी हम इसको मूव एक जगह से दूसरी जगह कैसे करते हैं और अगर करेंगे तो इसका सर्वाइवल रेट क्या होगा, और अंत में हम लोग डिस्कशन खत्म करेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ coral reefs के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा डिस्कशन, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Let us begin. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. उसके अलावा StudyIQ आपके लिए लाया है comprehensive prelims का mains programme for UPSC 2021। For more information download the app. जैसे कि मैंने आपको खबर बताई कि बीएमसी बृहन मुंबई कॉर्पोरेशन, जो मुंबई की कॉर्पोरेशन है, उन्होंने वाइल्ड लाइफ क्लियरेंस मांगी थी टू ट्रांसलोकेट 18 coral कॉलोनीज। 18 coral की कॉलोनी है मुंबई के अलग-अलग जगहों पे, जहां पे इसको ट्रांसलोकेट करने वाले हैं एक जगह से दूसरी जगह पे। तो हाल ही में मुंबई की जो लोकल बॉडी है बीएमसी, उनको क्लियरेंस मिल चुकी है principal chief conservator of forest wild life Nagpur से टू ट्रांसलोकेट दीज corals. और जो बीएमसी कॉर्पोरेशन है मुंबई की, वो कंप्लीट करने वाले हैं इस translocation को। 18 coral कॉलोनीज को अगले महीने ये लोग ट्रांसलोकेट करेंगे। तो सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे coral reefs के बारे में। अगर मैं coral reef की बात करूं तो क्या है ये corals? इन शॉर्ट अगर मैं बताऊं आपको कि जैसे हमारे पास अमेजन फॉरेस्ट है, अमेजन फॉरेस्ट क्या कहा जाता है कि धरती के लंग्स हैं, उसी तरह से ओशन के लंग्स क्या है? ओशन के लंग्स है coral reefs. तो अगर हम लोग coral reefs की बात करें, बहुत ही प्रोडक्टिव इकोसिस्टम्स होते हैं, बहुत ही सेंसिटिव इकोसिस्टम्स भी होते हैं। ये एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है। coral पॉलिप एक सॉफ्ट ऑर्गेनिज्म है, वाटर ऑर्गेनिज्म है, मरीन ऑर्गेनिज्म, इसका एक रिलेशन होगा जू जैंथेले के साथ। अगर मैं बात करूं यहां पे coral पॉलिप एक मेन ऑर्गेनिज्म है जो सिक्रीट करता है कैल्शियम कार्बोनेट। तो ये जब कैल्शियम कार्बोनेट सिक्रीट करेगा तो पानी के नीचे एक मीडियम स्तर पे कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर बनना शुरू हो जाएगी। तो जैसे एक coral पॉलिप बनेगा उसके ऊपर धीरे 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 और coral पॉलिप्स बनते हुए जाते हैं और एक छोटा सा पहाड़ टाइप का बन जाता है पानी के अंदर, सबमरीन रिज, और उस रिज पे ये प्रोडक्टिव इकोसिस्टम्स डेवलप हो जाते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें इस coral पॉलिप को कार्बोनेट की जरूरत है, मतलब कार्बन की जरूरत है। तो इसको कार्बन मिलता कहाँ से? क्योंकि coral पॉलिप खुद ही फोटोसिंथेटिक नहीं है, मतलब वो खुद प्रोड्यूस नहीं कर सकता है। तो इसीलिए इसका सिम्बियोटिक रिलेशन है जू जैंथेले के साथ। जू जैंथेले एक फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है, तो coral पॉलिप सिक्रीट करता है कैल्शियम कार्बोनेट को, जिसके ऊपर ये जू जैंथेले चिपक जाता है। और जू जैंथेले है जो फोटोसिंथेटिक है, जो इस coral पॉलिप को सारा कार्बोनेट प्रोवाइड करता है। तो इन दोनों के बीच एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है। coral पॉलिप को कार्बन मिल जाता है, जू जैंथेले को एक सेफ्टी मिल जाती है, एक हार्ड सरफेस मिल जाता है जिसके ऊपर वो धीरे-धीरे डेवलप कर जाता है। और जैसे ही एक coral पॉलिप बन जाए उसके ऊपर धीरे-धीरे धीरे से अटैच करते हैं और हजारों कॉलोनीज बन जाती है। अगर हम लोग coral पॉलिप का दृश्य देखें तो बहुत ही अनोखे, बहुत ही ब्यूटीफुल रीफ्स बन जाते हैं। coral पॉलिप से धीरे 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 कॉलोनीज जब बन जाते हैं तो coral reefs बन जाते हैं। तो यहाँ पे आपको और भी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे जिनका ये हैबिटेट या घर बन जाता है। बहुत सी टाइप की मरीन एनिमल्स, मछलियाँ, we can find all these things in coral reefs. तो ये है प्रक्रिया coral reefs बनने की। तो हम लोग देख सकते हैं कि भारत में कहाँ-कहाँ है coral reefs. अगर हम लोग लोकेशन देखें, आपको मिलेगी अंडमान एंड निकोबार में, आपको मिलेगी गल्फ ऑफ मन्नार के आसपास, इंडिया और तमिलनाडु के बीच जो बॉर्डर है, मरीन बॉर्डर है वहाँ पे। उसके अलावा लक्षद्वीप और आपको मिलेगा मालवन, गोवा और मुंबई कोस्ट पे भी मिलेगा। इसके अलावा गल्फ ऑफ कच्छ में भी आपको coral reefs मिलेंगे। तो हम लोग अभी बात कर रहे हैं मुंबई के बारे में। अगर मैं मुंबई की बात करूं तो मुंबई में बहुत सारी coral कॉलोनीज, coral reefs मिलेंगी आपको। मरीन ड्राइव में, कोलाबा के पास, हाजी अली, वर्ली में। नॉर्मली जो मुंबई में coral reefs मिलते हैं वो हार्ड होते हैं और फास्ट ग्रोइंग होते हैं और रीफ बिल्ड नहीं करते हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी ने ये आइडेंटिफाई किया है कि छह स्पीशीज मिलती है हाजी अली और वर्ली में, जहां से ट्रांसलोकेट करने वाले हैं। तो छह स्पीशीज हैं जिसको ट्रांसलोकेट करने वाले हैं हाजी अली और वर्ली से किसी और जगह पे हम लोग देखेंगे। और नॉर्मली अगर मुंबई की बात करें तो ये जो corals हैं ये विजिबल भी हो जाएंगे जब भी लो टाइड चलता है। तो चलिए बात करते हैं इन corals को कैसे ट्रांसलोकेट करते हैं और मुंबई में कहां से कहां ट्रांसलोकेट कर रहे हैं। सबसे पहले तो मुंबई में हाजी अली के पास जो कॉलोनीज है उसको ट्रांसलोकेट कर रहे हैं मरीन लाइंस के पास, और जो वर्ली में है उसको पास में ही कंस्ट्रक्शन साइट से दूर थोड़ा सा उसको ट्रांसलोकेट कर रहे हैं। तो अगर मैं translocation की बात करूं तो इंडिया में क्या हम लोग translocation में एक्सपर्ट्स हैं? इसका जवाब होगा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने कुछ प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं जिसके ऊपर स्टडी चल रही है। जैसे एक एग्जांपल है सिंधुदुर्ग महाराष्ट्र में है, जहां पे coral पॉलिप्स और coral reefs को कंक्रीट फ्रेम पे नाइलॉन थ्रेड से अटैच करके उनको ट्रांसलोकेट किया गया था ओशन में कुछ अप्रोप्रिएट डेप्थ पर। तो उनके ऊपर अभी भी स्टडी चल रही है कि कितने सर्वाइवल रेट है, क्या है, धीरे धीरे से वो वापस डेवलप हो जरूर रहे हैं। इसके अलावा अंडमान एंड निकोबार में एक 20 स्क्वायर मीटर एरिया का प्रोजेक्ट चल रहा है जहां पे 9 आर्टिफिशियल स्ट्रक्चर्स के ऊपर इन coral reefs को मूव किया गया था ओशन में। इसके ऊपर भी 2017 से लेकर स्टडी चल रही है। इसके अलावा बहुत सारे पायलट प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं लक्षद्वीप में, कच्छ में और तमिलनाडु में, जहां पे एक स्टडी जरूर चल रही है कैसे ट्रांसलोकेट कर सकते हैं, क्या नए मेथड ला सकते हैं, क्या होगी सर्वाइवल रेट, किस तरह से हम coral, अ, कॉलोनीज या coral reefs को रेजिस्टेंट बनाएंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत ही संवेदनशील ये, अ, इकोसिस्टम है, अगर कुछ भी बदलाव हो जाए टेम्परेचर में, amount of carbon dioxide, water की सैलिनिटी में, तो इनका सर्वाइवल बहुत ही खतरे में आ जाता है। तो चलिए देखते हैं क्या होगा सर्वाइवल रेट। सबसे पहले तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी ने ये कहा था कि जो मुंबई में 11 स्पीशीज मिलती हैं, जिसमें से अभी 6 को ट्रांसलोकेट कर रहे हैं, जिन्हें मैंने बात की थी हाजी अली और वर्ली में, तो टोटली 11 स्पीशीज जो है मुंबई में उसको ट्रांसलोकेट आप कब कर सकते हो, इसके बारे में कहा था कि पोस्ट मानसून, जैसे बारिश के बाद उनकी ग्रोथ काफी अच्छी हो जाती है, तब आप उनको ट्रांसलोकेट कर सकते हो। और इस इंस्टीट्यूट ने यह कहा है कि अगर आपको हायर सक्सेस रेट चाहिए तो आप उस coral को बहुत ही सिमिलर एनवायरनमेंट में ले जाइए, in terms of water level, in terms of depth, in terms of flow, in terms of light, in terms of sunlight, pressure, oxygen availability, सारी चीजों में सिमिलर होना चाहिए, तब वो सर्वाइव कर जाएंगे। तो अभी अगले महीने बीएमसी इनको ट्रांसफर करने वाला है, तो देखेंगे क्या होगा सर्वाइवल रेट जो coral कॉलोनी शिफ्ट होगी बॉम्बे के हाजी अली और वर्ली से दूसरी जगह पे। चलिए डिस्कशन एंड करते हैं coral reefs की इंपॉर्टेंस जानकर। ये तो मैं आशा करता हूं कि हमारे व्यूअर्स को पता है कि coral reef, जैसे मैंने शुरुआत में बताया कि ये लंग्स हैं हमारे ओशंस के, मतलब यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन होती है, कोस्टल प्रोटेक्शन होती है, सुनामी से प्रोटेक्शन होती है, बीचेस की प्रोटेक्शन हो जाती है। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत ही प्रोडक्टिव इकोसिस्टम्स होते हैं, तो फिशिंग ग्राउंड्स बन जाते हैं, टूरिज्म जो अंडर वाटर डाइविंग होती है, स्कूबा डाइविंग होती है, बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशंस होते हैं coral reefs के। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी medicinal, medicinal organisms, medicinal plants भी मिलते हैं। इन जनरल ये माना जाता है कि coral reefs विश्व में एवरी ईयर 400 बिलियन डॉलर्स का प्रोडक्टिविटी देते हैं और millions of people they get employment because of this. इसके अलावा इकोसिस्टम सर्विसेज तो है ही है, क्योंकि ये हमारे एनवायरनमेंट में एक संतुलन मेंटेन करती हैं। तो इन्हें बचाना बहुत बहुत ज़रूरी है। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर एक स्पीशीज़ एक्सटिंक्ट हो जाए तो हम अपनी एक्सटिंक्शन की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं। तो इन coral reefs को बचाना बहुत बहुत ज़रूरी है। आपने न्यूज़ में वगैरह आपने देखा होगा कि जो ग्रेट बैरियर रीफ है ऑस्ट्रेलिया की, वहाँ पे coral bleaching हो रही है, बहुत ख़तरे में है coral reefs. और इसी बीच हम लोग मुंबई के भी इन coral reefs को अभी ट्रांसलोकेट कर रहे हैं। तो देखते हैं कि क्या होगा इसका नतीजा। अगर इस पे कोई डेवलपमेंट आएगी हम आपको जल्द से जल्द लाते रहेंगे StudyIQ के ऊपर। That's it from my side, thank you very much, जय हिंद।